नमस्कार दोस्तों, मैं तपन कुमार झा आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं हमारी आज की वीडियो में, जो मैं लेने वाला हूं hacker vlog पे। बड़े बड़े दिनों बाद हम लोग ये लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं, क्योंकि ना दो अप्रैल के बाद यहाँ पे लाइव स्ट्रीम जो है रेगुलर आना शुरू हो जाएगी। चैनल थोड़ा सा बैन होने की वजह से है ना दो स्ट्राइक ऑलरेडी आ चुकी है, लास्ट स्ट्राइक का वेट नहीं करना हमें, तो इसके लिए हम लोग ने थोड़ा सा अभी वीडियो को स्लो डाउन कर दिया है, ठीक है ना। आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ। ऑल्दो दिख रहा दिख रहा होगा आपको, मैं अभी हमारे एलईडी सेटअप पे ही ले रहा हूँ। अब क्लासेस जो रहेंगी आपके hacker vlog के ऊपर, उस पर उस पर जो यहाँ वाले चैनल पर रहेगा वो भी आपका अब इसी वाले बोर्ड के ऊपर आएगा। थोड़ा बहुत रिकॉर्डेड बीच में आ सकता है, बट मैं ट्राई करूंगा मोस्टली वीडियो हम लोग इसी पे शूट करें ताकि आपको हर चीज जो है ना बहुत डिटेल के अंदर समझ में आ जाए। आज बात करने वाला हूं मैं ऐसे टॉपिक के बारे में, ठीक है ना। प्रैक्टिकल नहीं हुआ काफी कुछ, ठीक है ना, थ्योरेटिकल पे ज्यादा ध्यान दूंगा मैं आज वाले वीडियो के अंदर। आज बात करने वाला हूँ, बहुत लंबी वीडियो नहीं रहेगी, बहुत छोटी वीडियो रहेगी, शॉर्ट एंड स्वीट रहेगी, पर उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो लोग साइबर सिक्योरिटी अपना करियर जो है वो प्लान कर रहे हैं, ठीक है ना। और काफी सारा कॉन्टेंट पढ़ने समझ में आता है कि भाई करें क्या, इंडस्ट्री में जाए करना क्या, हमें हमें समझ में नहीं आ रहा। Like as a job role हमारी cyber security analyst की जॉब रोल में हमें क्या क्या होने वाला है, और इंडस्ट्री में जो हम करते हैं और क्या जो हम डमी साइट्स पे करते हैं, दोनों में कुछ अंतर है क्या, उन सारे क्वेश्चंस के आंसर देने वाला हूं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप किसी प्रैक्टिकल को स्किप मारते ना, सिर्फ एक टॉपिक जाता है, इस वीडियो को स्किप मारोगे ना पूरा करियर खा जाएगा ये आपका। तो इस वीडियो को एंड देखना आप, दस से पंद्रह मिनट की वीडियो रहेगी जिसके अंदर बताऊंगा मैं आपको कैसे आप अपना करियर जो प्लान कर रहे हैं साइबर सिक्योरिटी के अंदर, उसमें इंडस्ट्री के अंदर और, और आप जो खुद पढ़ते हैं, ठीक है ना, मतलब आप जो डमी साइट्स पर टेस्ट करते हैं, आप ना सीटीएफ जो करते हैं उसके अंदर और इंडस्ट्री में डिफरेंसेस क्या है, that is more important to understand if you wanted to go into this particular field, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, एंड देखना, वीडियो को लाइक कर देना भाई अगर आपको अच्छा लग रहा है हमारा वीडियो तो। साथ में एक और चीज है ना, जो मैंने यहाँ चैट बॉक्स में फॉर्म पिन कर रखा है, आप जाके भर सकते हैं अगर आपको हमारे साथ में वन टू वन कोर्स करना और जल्दी आपको इंडस्ट्री के अंदर जंप करना है तो, ठीक है। तो चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को, जिसमें बताने वाला हूं कि देखो जब आप इंडस्ट्री में जाते हैं या फिर आप ना जब आप ट्रेनिंग फेज में रहते हैं तो ट्रेनर्स जो है ना काफी सारे अलग अलग ट्रेनर अपने अपने हिसाब से, ठीक है ना, आपको ना प्रैक्टिकल्स करवाते हैं। तो प्रैक्टिकल के दौरान क्या करते हैं हम लोग, जैसे कोई भी साइट, अगर अपन सर्वर की बात करूं, सर्वर एक्सप्लोइटेशन की, तो जितना हम लोग यहाँ सीटीएफ करते हैं, सीटीएफ में किस, किस लेवल तक आप घुस जाते हैं, प्रिविलेज एस्केलेशन तक मार लेते हैं, सिस्टम का डेटा निकाल लेते हैं, ये चीजें इंडस्ट्री के अंदर हमारे उतने लेवल तक नहीं चलती है, क्योंकि जिन जो जिस इंडस्ट्री के अंदर आप जा रहे हैं काम करने के लिए, वहां पे जो आप काम कर रहे हैं वो है लाइव डेटा, वहां पे कस्टमर डेटा बहुत रखा हुआ है, वहां पे फायरवॉल्स लगे हुए हैं, वहां पे आईडीएस आईपीएस लगे हुए हैं, वहां पे एक ना पूरा प्रोसेस बना रखा है इस सब चीजों को अपडेट करने के लिए। उस कंडीशन में जो हम लोग सीखते हैं डमी साइट्स के ऊपर, ठीक है ना, डमी साइट्स पे आप गए, ठीक है ना, डमी सर्वर्स को आपने टेस्ट करा, उससे सिर्फ आप लॉजिक बिल्ड करते हैं कि अगर मुझे मुझे करियर के अंदर मुझे अपने पर्टिकुलर जो आपका साइबर सिक्योरिटी का जो अभी करियर रहेगा उसके अंदर अगर कभी ऑडिट के दौरान मुझे ऐसा कुछ वर्जन मिलता है तो उस कंडीशन में मुझे क्या क्या चीजें ट्राई करनी है, ठीक है ना। ये मैथोलॉजी आपको डेवलप करनी पड़ती है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या होता है कि मैथोलॉजी डेवलप नहीं कर पाते ट्रेनिंग के दौरान, जिसकी वजह से उनको रियल ऑडिट्स में जाके ना बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। रियल ऑडिट और बग हंटिंग जो होता है ये बिल्कुल डिफरेंट होता है। पहले बता दूं मैं आपको कि यहाँ पे कैटेगरीज बहुत सारी होती है, हर कैटेगरी के अंदर अपने अपने ना इश्यूज रहते हैं। मैं थोड़ा सा अपना बोर्ड ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको दिखा देता हूँ कि भाई कैटेगरीज कैसे कैसे चल, चलती है इसके अंदर। तो बता दूं मैं आपको कि यहाँ पे अपन जाते हैं व्हाइट बोर्ड के ऊपर, व्हाइट बोर्ड से एक्सप्लेन करता हूँ मैं आपको कि कैटेगरीज जो है हमारी कैसे रोल निभाती है। एक बार मैं अपना चेक कर लेता हूँ, हाँ प्रॉपर अभी आ रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे करता हूँ मैं नो। अब बात कर लेते हैं, यहाँ कैटेगरीज दे रखी है, कैटेगरीज के अंदर दिखाता हूं मैं आपको। पहला कैटेगरी दे रखा है आपका सर्वर, ठीक है, सर्वर टेस्टिंग, ठीक है। अब सर्वर टेस्टिंग में क्या होता है, सर्वर टेस्टिंग है आपका, सर्वर टेस्टिंग में आपकी दो चीज चलती है, एक होता है हमारा वीए और एक चलता है पीटी, ठीक है, वीए प्लस पीटी। पीटी में काफी एफर्ट्स होते हैं, वीए हम लोग यूज करते हैं ऑटोमेटेड टूल के थ्रू, ऑटोमेटेड जो टूल होता है आपका उसके थ्रू हम लोग वल्नरेबिलिटी असेसमेंट वाला काम जो है वो कर लेते हैं। पेनिट्रेशन टेस्टिंग के अंदर वही एनमैप, मेटा एक्सप्लॉइट, एक्सप्लॉइट, ऐसे काफी सारे टूल्स का आपको यूज करना पड़ता है, मैनुअली आपको एक्सप्लॉइट करना पड़ता है। इसके अलावा आपको यूज करना पड़ता है exploit hyphen DB, hyphen DB, ठीक है ना, ये आप कर सकते हैं यूज, है ना। ये बेसिकली वेबसाइट है जहां पे आप सर्च कर सकते हैं, सर्च एक्सप्लॉइट कर सकते हैं आप, S E A R C A search exploit कर सकते हैं अपन, ठीक है। उसके अलावा आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं गिटहब, बहुत बढ़िया है, क्योंकि सॉरी हाँ, जब आप किसी सर्वर को टेस्ट करने जा रहे हैं तो यार सर्वर एक्सप्लॉइटेशन मतलब लेट सपोज बता दूं मैं आपको, ये सर्वर टेस्टिंग नहीं होता, इसको अपन बोलते हैं इंफ्रा, क्योंकि ये सर्वर खाली नहीं होता नेटवर्क में, पूरा इंफ्रा में आता है आपका सर्वर, राउटर, फिर उसके बाद आता है हमारा एक्सेस पॉइंट, ठीक है, उसके बाद आता है आपका, सीसीटीवी हो गया, सॉरी सीसीटीवी हो गया, टीवी ऐसे होता है, ठीक है ना। ऐसे काफी सारे डिवाइसेस जो है ना हमारी इसके अंदर आती है और नेटवर्क में रखे हुए हर डिवाइस को हम लोग इंफ्रा में काउंट कर लेते हैं। इंफ्रा में चल रही हर डिवाइस का कोई ना कोई एक ओएस होता है, वो भले ही आपका एक आईडीएस हो, कोई आईपीएस हो, आपका राउटर हो, कोई भी डिवाइस हो, सबका एक सॉफ्टवेयर होता है और सॉफ्टवेयर को सॉफ्टवेयर कोई ना कोई एक ओएस पे रन करता है, ठीक है। तो जो ओएस है उसके वर्जन से रिलेटेड काफी सारे इश्यूज होते हैं। वो जो सॉफ्टवेयर रन कर रहा है वो क्या सर्विस नेटवर्क में डिलीवर कर रहा है, that is also more important. Her type की वल्नरेबिलिटी, जैसे मान लो कि आपका एक सर्वर है, उस सर्वर पे आपके एक दो तीन, तीन पोर्ट ओपन है, ठीक है ना, तीन रैंडम पोर्ट, ये पी वन हो गया, पोर्ट वन, पोर्ट टू और पोर्ट थ्री। तो इस सर्वर का अपना एक आईपी वन वन होगा, तो इस पर्टिकुलर पोर्ट पे एक अलग वल्नरेबिलिटी, इस पर्टिकुलर पोर्ट पे एक अलग वल्नरेबिलिटी, इस पर्टिकुलर पोर्ट पे एक अलग वल्नरेबिलिटी, ऐसे एक ही सर्वर में आपको बहुत सारी वल्नरेबिलिटी मिल जाती है। जितनी सर्विसेज होस्ट करेगा उतने वल्नरेबिलिटी मिलने के चांसेस जो होते हैं बढ़ जाते हैं आपको।
तो ये पूरा पार्ट जो है ना वो ज़्यादा हमारा इंफ्रा ऑडिट्स के अंदर हम लोग कवर करते हैं, जहां पे हम दो एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, एक वीए करते हैं, ठीक है ना, ये यहाँ पे दे रखा है एक हमारा, ठीक है, एक तो हमारा वीए वाला एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं हम लोग, ये हमारा हो गया, और एक होता है हमारा कि मैनुअल वाला काम करते हैं। मैनुअल वाला काफी टाइम कंज्यूमिंग होता है, ठीक है ना। ये अगर आप जो आप सीटीएफ करते हैं, ठीक है ना, सीटीएफ जो आपने देखा होगा, सीटीएफ जो हम करते हैं जहां पे हम लोग मैनुअली एक्सप्लॉइट करते हैं, एनमैप का यूज करते हैं, पहले पोर्ट इनुमरेट करते हैं, फिर अंदर एंटर करते हैं, फिर हम चेक करते हैं डायरेक्टरीज वगैरह, ठीक है ना। बहुत सारी चीजें उसमें स्टेप्स फॉलो करना पड़ता है और हर पर्टिकुलर पोर्ट का एक अलग ही प्रोसेस फॉलो होता है, ठीक है ना। कोई फिक्स प्रोसेस नहीं कि भाई इसको फॉलो कर लोगे तो आपको एक्सप्लॉइट मिल जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होता। उसके अलावा काफी सारे पीओसी भी अवेलेबल है, एक्सप्लॉइट डॉट पी वाई, पाइथन की बहुत सारी स्क्रिप्ट्स बनाई हुई होती है लोगों ने हर एक वल्नरेबिलिटी को एक स्पेसिफाई करने के लिए, तो आप वो करते हैं। सीवी होता है इसके अंदर, ठीक है ना, कॉमन वल्नरेबिलिटी एक्सपोजर, ये बेसिकली हर वल्नरेबिलिटी का एक नंबर होता है हमारा, जिसकी वजह, जिसके ऊपर उस पर्टिकुलर वल्नरेबिलिटी डिटेल्स होती है हमारी, ठीक है ना। तो अगर मान लो कोई ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर आपको ये बोलता है कि बॉस इस पर्टिकुलर सर्वर में मुझे ये पांच सीवी मिले, एक दो तीन चार पांच, तो इन पांचों के आपको एक्सप्लॉइट ढूंढने पड़ेंगे, लाइव एक्सप्लॉइट ढूंढने पड़ते हैं। उसके अलावा अगर लाइव एक्सप्लॉइट ढूंढने से पहले आप इनकी पीओसी वाली फाइलें ढूंढ ढूंढ लो, ऐसी कोई सी पाइथन स्क्रिप्ट गिटहब पे अवेलेबल है जिसके थ्रू आप इन वल्नरेबिलिटी को वेरीफाई कर पाओ, तो वो चीज आपको ढूंढनी पड़ती है। भाई दिख रहा है आपको कितना काम लगता है एक पर्टिकुलर इंफ्रा ऑडिट में। हर सर्विस, हर डिवाइस हो सकता है अलग अलग नेटवर्क पे चल रहा हो, कुछ राउटर हो, कुछ स्विच हो, कुछ एक्सेस पॉइंट हो, कुछ सीसीटीवी हो, कुछ सर्वर हो, कोई कोई ना आपका वीएमवेयर मशीन हो, ऐसी बहुत सारी डिवाइसेस होती है और हर डिवाइस के ऊपर कोई ना कोई टाइप की वल्नरेबिलिटी होती है। तो ये पूरा जो होता है ना, ये हमारा कहाँ आता है, इंफ्रा ऑडिट में काम आता है। अब इस इंफ्रा ऑडिट के अंदर हम करते कैसे, देखो हम जो करते हैं, जैसे सीटीएफ जो आप करोगे, ठीक है ना, सीटीएफ जो करोगे जिसके अंदर आप सीधे डायरेक्टली प्रिविलेज एस्केलेशन मार के सिस्टम के अंदर एंटर कर जाते हो, जरूरी नहीं इतना आपको परमिशन मिले कंपनी के अंदर। कंपनी के अंदर ये करने से पहले आपको 500 बार सोचना पड़ता है। यहाँ पे भी टेस्टिंग दो टाइप की देती है हमारी यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे इसको इरेजर के थ्रू इरेज करने की कोशिश करूं मैं यहाँ पे, तो हमारे पास इरेज करने का भी ऑप्शन है, ठीक है ना। जैसे मैं यहाँ पे हटाता हूँ इसको, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे जाऊं तो यहाँ पे अगर आप बात करें तो यहाँ पे भी मेरे पास एक्टिविटीज बहुत सारी है, ठीक है ना। तो अगर मान लो मैं एक्टिविटी की बात करूं तो मेरे पास यहाँ पे एक, एक तो आता है जो हम लोग नॉर्मल वीएपीटी करते हैं, पीटी जिसे हम बोलते हैं, पेनिट्रेशन टेस्टिंग। उसके अलावा एक और होता है हमारे यहाँ पे रेड टीमिंग। रेड टीमिंग में तो मेन काम हमारा है सिस्टम में घुस जाओ भाई, जो करना है सिस्टम में घुस जाओ, ठीक है ना। पर पेन टेस्टिंग के अंदर हम उस लेवल पे एक्सप्लोइटेशन नहीं कर पाते। रेड टीमिंग बाहर से होता है और पेन टेस्टिंग अंदर से होता है। मतलब अगर आपको स्कोप दे दिया गया, आपके पास आईपी एड्रेस है, आपको पता है कि ये मेरे नेटवर्क का इंफ्रा है, आपके पास नेटवर्क की पूरी मैपिंग है, तो आप पीटी परफॉर्म करते हो, ठीक है ना। और रेड टीमिंग तब परफॉर्म करते हो जब आपके पास सिर्फ कंपनी का नाम हो, कंपनी नेम से आपको सारा चीजें निकालना होता है, ठीक है ना। तो रेड टीमिंग तब परफॉर्म करते हैं। तो अलग अलग स्कोप है, अलग अलग मेथोलॉजी काम करती है और और अलग अलग मेथड यूज होते हैं, ठीक है ना। अगर आप सोचे कि मैं पीटी सीख के जाऊं रेड टीमिंग कर लूं, नहीं, पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे मेन काम तो कहाँ होगा आपका, फुटप्रिंटिंग स्कैनिंग लेवल पे काफी सारा काम हो जाएगा। जब तक कि आप वहां के रिसोर्सेज इनोमरेट नहीं करोगे जो इंटरनेट से एक्सेसिबल है, उससे पहले तो काम ही नहीं चलेगा। तो पहले तो आपको फुटप्रिंटिंग वाले पार्ट पे ज्यादा काम करना पड़ता है। यहाँ पे फुटप्रिंटिंग जगह ही नहीं, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी लिस्ट ऑफ आईपी एड्रेस होता है। तो ऐसे मैथोलॉजी हम लोग डिसाइड करते हैं और ऐसे मतलब इंडस्ट्री का जो ऑडिट होता है ना बिल्कुल डिफरेंट होता है, जो हम पढ़ते हैं उससे काफी डिफरेंट होता है। कई बार आपने देखा होगा बहुत से ट्रेनर पढ़ाते तो हैं कि भाई आपको ऐसे करना है ऑडिट, ऐसे करना है ऑडिट, पर जो खुद ऑडिट कर रहा है उसको पता होता है कि राइट मेथोलॉजी हम लोग क्या इंडस्ट्री के अंदर यूज करते हैं। तो सिर्फ एक की बात कही मैंने, ऐसे अगर बात करूं मैं यहाँ पे तो सेकंड लेवल पे हमारा जो आता है वो आता है हमारा वेब एप्लीकेशन, जिसके अंदर वीए चलता ही नहीं है, सिर्फ खाली खाली वीए की रिपोर्ट नहीं देता अपन क्लाइंट को। यहाँ पे चलता है वीएपीटी पूरा का पूरा साथ में, ठीक है। वीएपीटी के अंदर क्या होता है कि आप ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर का यूज करो, उसमें पहले से जो भी आपने सॉफ्टवेयर यूज करा, जैसे आपका ज़ैप प्रॉक्सी हो गया, अच्छा सॉफ्टवेयर है, ज़ैप प्रॉक्सी हो गया जो लोग यूज करते हैं, Burp Suite, B U R P, Burp Suite लोग यूज करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद फिर और जो लोग यूज करते हैं हो गया आपका ऑकोनेटिक्स, N E T I X, और ये बहुत सारे टूल है जो लोग यूज करते हैं, ठीक है ना। उन सारे टूल का यूज करने के बाद फिर आपको क्या करता है कि उससे ऑटोमेटेड आप बग्स निकालते हो और उसके बाद फिर उनका मैनुअल पीटी करते हैं। उसके बाद आपको वेबसाइट के ऊपर लॉजिक टेस्टिंग करनी होती है, जिसका यूज करते हैं हम लोग बर्प सूट का। ये जो बर्प सूट है, B U R P S U I T, जिसको नहीं पता बता दूं मैं कि ना बर्प सूट जो है ना एक बहुत प्रोफेशनल टूल है और ये आपका एपीआई टेस्टिंग और मोबाइल ऐप टेस्टिंग और वेब टेस्टिंग तीनों जगह यही काम आता है। और मैं इसके बुक का भी ऑथर हूं, अमेजन पे जाके सर्च करेंगे आप तपन कुमार झा तो मेरी फ्री की बुक मिल जाएगी आपको, बर्प सूट की डाउनलोड कर सकते हैं आप वहां से जाके भी, ठीक है। तो बर्प सूट का एक बहुत बड़ा ये रोल होता है जिसके अंदर हम लोग मैनुअल टेस्टिंग करते हैं, हम एक एक लॉजिक को चेक करते हैं। यहाँ पे एक बहुत बड़ा स्टैंडर्ड जो होता है वो हमारा काम करता है, वो है O W A S P, OWASP top ten. सीखना बहुत जरूरी है क्योंकि इंडस्ट्री में स्टैंडर्ड्स चलते हैं। वो लोग पूछेगा आपसे भाई कौन सा स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हो आपने, आपने ऑडिट तो कर ली पर आपने क्या क्या चीजें चेक करी यहाँ पे। तो ओवास्प टॉप टेन फॉलो करते हैं आप। बाद में आपको ओवास्प टॉप टेन वल्नरेबिलिटी नहीं है, ओवास्प टॉप टेन कैटेगरी होती है, ठीक है ना। हर कैटेगरी में मल्टीपल बग्स फॉलो होते हैं। तो इस तरीके से बेसिकली हमारा इंडस्ट्री बेस्ड जो है ना टेस्टिंग वो काफी डिफर होता है, ठीक है। एक ड्यूरेशन होता है हमारे पास, ठीक है ना। उस ड्यूरेशन के अंदर हमें हमें ऑडिट क्लोज करनी होती है। जब आप बग हंटिंग करते हैं, जैसे वेब टेस्टिंग की बात करूं तो वेब टेस्टिंग के अंदर दो पैरामीटर होते हैं हमारे पास। जैसे इसको हटाता हूं मैं यहां से, इसको भी हटा देता हूं मैं, ठीक है, इसको हटाता हूं मैं। तो अगर आप देखेंगे तो वेब टेस्टिंग में बहुत सारे बच्चे ना अपना डायरेक्टली करियर कहां से स्टार्ट करते हैं कि भाई अपन करते हैं बग हंटिंग। अब बग हंटिंग जो है ना, बग हंटिंग वहां पे कंपनी आपको एंटरटेन करती है सिर्फ only critical and high vulnerability में, जहां पे कंपनी को लॉस हो रहा हो, यहाँ पे कस्टमर की इंफॉर्मेशन कहीं लीक हो रही हो, कहीं पे उसका प्रिविलेज एस्केलेशन हो रहा हो, ऐसी क्रिटिकल लेवल की वल्नरेबिलिटी पे वो आपको एंटरटेन करती है। पर ऑडिट जब आप करते हैं, सिक्योरिटी टेस्टिंग जिसे बोलते हैं, सिक्योरिटी टेस्टिंग जब आप करते हैं तो उस कंडीशन के अंदर आपको सारी चीजें क्रिटिकल, हाई, मीडियम, लो और इंफॉर्मेशनल तीनों चीजें, चारों पांचों चीजें देखनी पड़ती है। पर यहां पे सिर्फ चलता है आपका क्रिटिकल और हाई। ऑल्दो आप चाहें तो मीडियम लो भी रिपोर्ट कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन है, जब आप जाएंगे ना बग क्राउड पे जाओगे आप तो लो का भी आपके पास ऑप्शन है रिपोर्ट करने का, ठीक है ना। पर मैक्सिमम जो बग हंटिंग का मतलब यही है भाई बग, बग वहां पे डालो और हंट करो, ठीक है ना, बग्स ढूंढो और हंट करो, ठीक है ना। और बग बाउंटी के लिए हम करते हैं वहां पे, तो बाउंटी मतलब पैसा होता है, तो अगर पैसा और ये लो लेवल वगैरह पे कोई पैसा नहीं मिलता भाई, साफ सी बात है, ठीक है ना। तो मेरा मेन पर्पज होता है कि भाई बग हंटिंग जब कोई स्टूडेंट कर रहा है तो उसको ये ट्रेन करना कि आप बग हंटिंग पैसे के लिए मत करो, क्योंकि वहां पे बहुत जल्दी आपको रिवॉर्ड नहीं मिल जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो होते हैं वो बीच में ही बग हंटिंग छोड़ देते हैं, पर्पज क्या होता है कि पैसा नहीं मिलता उनको। तो बिल्कुल सही बात है, कई बार कुछ ऐसी साइड में वो बग हंट करते हैं जिसने कभी बग बाउंटी प्रोग्राम ही लॉन्च नहीं करा, जिसने बग बाउंटी प्रोग्राम डाला ही नहीं, वो इंटरेस्टेड ही नहीं है किसी को इनवाइट करने के, आओ मेरे साइट में बग ढूंढो। हो सकता है उसके बाद डेवलपमेंट टीम नहीं, वो एक्स्ट्रा भी एफर्ट लगाना नहीं चाह रहा है। ऐसी साइट में अगर आप जाके बग हंट करते हैं तो डेफिनेटली वो आपको रिस्पॉन्ड नहीं करेगी और उसके बाद फिर आपको क्या मिलेगा, बाबा जी का ठुल्लू वहां से, ठीक बात है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि हमें वेब टेस्टिंग जो है इंडस्ट्री बेस्ड टेस्टिंग कैसे होती है, स्टैंडर्ड कैसे फॉलो करते हैं, इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो डालूंगा अगर आप लोग चाहोगे तो, ठीक है ना, कि इंडस्ट्री का जो टेस्टिंग होता है और हम जो लाइव में करते हैं, जैसे बग हंटिंग हो गया, सर्वर वेब एप्लीकेशन में तो बग हंटिंग और इंडस्ट्री बेस्ड टेस्टिंग दोनों अलग अलग होता है, ठीक है ना। अब लोग बोलेंगे तपन भाई दोनों में तो टेस्ट करते हैं, अंतर क्या है? हाँ बता दूं मैं आपको, जो आज लो है यहाँ पे वो कल के दिन वहां पे क्रिटिकल हो सकता है, पर यहाँ पे सिर्फ क्रिटिकली काउंट होएगा। तो ऐसे बहुत डिफरेंसेस होते हैं, मैथोलॉजी डिफरेंसेस होता है, रिपोर्ट राइटिंग डिफरेंस होता है, तो वो चीजें बताऊंगा आपको हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो में, अगर आप कमेंट करेंगे मुझे तो। उसके बाद सर्वर टेस्टिंग के अंदर हम लोग क्या क्या कर सकते हैं और किस किस लेवल की पॉसिबिलिटी होती है और क्यों उसका इंपॉर्टेंस है, दोनों में क्या डिफरेंस है। सीटीएफ जो हम करते हैं और हम लोग जो कंपनी में जाके सर्वर टेस्टिंग करते हैं उसके अंदर अंतर क्या होता है, वो चीजों में मैं थोड़ा सा हाईलाइट करूंगा। जो इंडस्ट्री की चीजें हैं जो शायद आपको जल्दी जनरली सुनने के लिए नहीं मिलती है हैकिंग के वीडियोस में, सिर्फ हैकिंग के वीडियोस में ही होता है कि ये आईपी लो और इसको एक्सप्लॉइट मार दो, सर्वर में घुस जाओ। पर क्या इतना ईजी है उसके अंदर घुसना? क्या इतना ईजी है कोई ऐसा बफर ओवरफ्लो की वल्नरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करना जो सीधे सिस्टम को क्रैश कर दे और प्रोसेस को बंद कर दे जो आपका लाइव सर्वर हो? इंडस्ट्री में करने से पहले ये सब चीजें बहुत सोचनी पड़ती है, उन सब चीजों के ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊंगा, अगर आप कमेंट करेंगे मुझे तो बताऊंगा मैं इसके ऊपर कैसे आप इसको इंडस्ट्री में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। It's really important to learn those things जो इंडस्ट्री में चलता है, क्योंकि अदरवाइज क्या होगा कि हम सीख तो लेंगे hacking but you will not get any job. Reason क्या होता है कि आपने इंडस्ट्री बेस तो सीखा ही नहीं है, फिर जॉब कैसे मिलेगी, ठीक बात है। तो मेरी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, इसके ऊपर अगर आप कमेंट करेंगे, मुझे 100 कमेंट चाहिए, आप वीडियो में धमाधम कमेंट कर दीजिए, और अब से जो क्लासेस रहेंगी वो इसी पे चालू रहेंगी, तो आपको मजा आएगा कोई भी टॉपिक पढ़ने के अंदर और समझने में बहुत मजा आएगा, क्योंकि इस तरीके का प्लेटफॉर्म एक अलग ही स्वैग लेकर आएगा। वीडियो को लाइक कर देना अच्छी लगी तो, और कमेंट करके बता देना कैसी लगी आज की वीडियो। कोर्स करना आपको मेरे साथ में वन टू वन, तो मैंने फॉर्म दे रखा है ऊपर चैट बॉक्स में जाके आप भर सकते हैं। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इस वीडियो के ये इतना ही। Thank you, nice day, bye bye, good night, शबा खैर, जय हिंद, जय भारत।